एक अच्छे बेहतर एक्सपोर्टर बन सकते हैं और भारत को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं। पूरे विश्व में अपने प्रोडक्ट को बेचें, अपनी सर्विसेज को बेचें और एक अपार धन कमाएं। नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए मार्केट का एक बहुत बड़ा सेगमेंट आप छोड़ रहे हैं। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग एंड Export करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। एक युवा जब एक बिजनेस का शुभारंभ करता है ना, तो उसके मन में बहुत सारी ख्वाहिशें होती हैं कि मुझे बिजनेस के आकार को बहुत बड़ा करना है, अपने छोटे से स्टार्टअप को एक ग्लोबल कंपनी के रूप में लेकर जाना है। ऐसी एक entrepreneur भी जब बिजनेस को रन कर रहा होता है तो उसके मन में भी बिजनेस को लेकर बहुत अपार संभावनाएं होती हैं। उसे लगता है कि एक आने वाले समय में मेरा लार्ज नंबर ऑफ बायर मेरे पास होगा, मेरे बिजनेस की सेल्स अच्छी होगी, मेरे बिजनेस का ब्रांड बड़ा होगा और ब्रांड बढ़ने के साथ साथ लॉयल कस्टमर के साथ मिलकर मैं पूरे विश्व में अपने बिजनेस को ले जाऊंगा। तो आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। चाहे आप एक स्टार्टअप हैं या आप एक एग्जिस्टिंग entrepreneur हैं या एक सफल बिजनेस ओनर हैं, आपको जरूरत है सही तरीके से इस बात को समझने की कि आप entrepreneur की जर्नी एक्सपोर्टर तक कैसे लेकर जाएं। जी हाँ, क्योंकि व्यापार का पहला जो स्टेप है ना, वो यही कहता है कि जितनी ज्यादा सेल होगी उतनी ज्यादा ग्रोथ होगी, जितनी ज्यादा ग्रोथ होगी उतनी ज्यादा स्केल अप करने की संभावनाएं होगी। इसीलिए आज जिस विषय पर मैं बात करने वाला हूं वो विषय भी सेल्स को लेकर है। कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप डोमेस्टिक सेल करते हैं या इंटरनेशनल सेल करते हैं, अगर आप सेल करते हैं तो सेल्स का वॉल्यूम बढ़ेगा और आपका व्यापार नेक्स्ट लेवल पर पहुंचेगा। तो आज जिस विषय पर हम बात करेंगे वो क्या है, entrepreneur टू एक्सपोर्टर। आप ऐसा क्या करें कि आपका स्मॉल स्केल बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप से एक्सपोर्टर्स के रूप में कन्वर्ट हो जाए और आप सेल्स के वॉल्यूम को अचीव करें, पूरे विश्व में अपने प्रोडक्ट को बेचें, अपनी सर्विसेज को बेचें और एक अपार धन कमाएं। तो इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। अगर आप अभी तक Export नहीं कर रहे हैं तो समझ लीजिए मार्केट का एक बहुत बड़ा सेगमेंट आप छोड़ रहे हैं। अगर आप डिसाइड कर लें कि मुझे Export भी करना है तो आप इंटरनेशनल ट्रेड में भी बहुत सारे बायर्स के साथ मिलकर अपनी कंपनी को ग्रोथ की ओर ले जा सकते हैं। और केवल इतना ही नहीं, अगर आप Export करते हैं तो कहीं ना कहीं एक सच्चे राष्ट्रभक्त के रूप में आप अपने देश को भी सपोर्ट करते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा हम Export करेंगे उतना ज़्यादा इंडियन इकोनॉमी स्ट्रांग बनती जाएगी और आप एक सच्चे राष्ट्रभक्त के रूप में फाइनेंशियल सपोर्ट अपने देश को करना शुरू कर देंगे। तो बात करते हैं एक entrepreneur किस तरह से Export शुरू कर सकता है, उसके कुछ बेसिक स्टेप्स हैं। अगर वो स्टेप्स आपने अच्छे से समझ लिए तो आप भी एक अच्छे बेहतर एक्सपोर्टर बन सकते हैं और भारत को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, way to entrepreneur to exporter. सबसे पहले कंपनी की प्रोफाइल वो होनी चाहिए, वो इस तरह से होनी चाहिए कि कोई भी व्यक्ति आपकी कंपनी की प्रोफाइल देखे तो वो ये कहे कि हाँ, ये जो कंपनी है वो import-export की कंपनी है या आप एक एक्सपोर्टर या इंपोर्टर हैं। तो सबसे पहले कंपनी की प्रोफाइल में ये बातें जरूर लिखें कि आप कहां कहां Export करना चाहते हैं या कंपनी के विश क्या है कि कहां कहां से import आप करना चाहते हैं। मेक अ कंपनी, ये तो बात पहला स्टेप है। जब आप एक स्टार्टअप कर रहे हैं तो एक कंपनी बनाएंगे, और अगर आप एग्जिस्टिंग बिजनेस ओनर भी हैं तो भी अपनी कंपनी के नाम को रिन्यू करें। कुछ ऐसा नाम में आना चाहिए जिससे पता लगे कि यार ये कंपनी Export करती होगी, तभी तो इसका नाम ऐसा है। जैसे हमारी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, एक लिमिटेड कंपनी है जिसमें ओवरसीज वर्ड जुड़ा हुआ है, और ओवरसीज वर्ड जुड़ने का मतलब ही क्या है कि कहीं ना कहीं ये कंपनी import-export के बिजनेस से जुड़ी होगी। ऐसे ही मेटास इंटरनेशनल अगर नाम होता है तो उसका मतलब क्या है कि ये कंपनी इंटरनेशनल कंपनी है। या मेटास एग्जिम मतलब आप import-export business करते हैं, या मेटास इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या इस तरह के कोई वर्ड आप जोड़ते हैं जो ये दर्शाते हैं कि आपकी कंपनी import-export करती होगी, तो आपके नाम की वेटेज बढ़ जाती है। तो आपको क्या करना है, अपनी कंपनी का नाम, अगर नई कंपनी है तो नया नाम रखना है, और अगर नई कंपनी नहीं है, एग्जिस्टिंग है, तो उसको मॉडिफाई कर लीजिए। जैसे हमारी एक कंपनी थी ज्ञान इंस्टीट्यूट, और जब हमने Export करना शुरू किया तो हमने ज्ञान इंस्टीट्यूट को ही एड ऑन करके ज्ञान ओवरसीज कंपनी बनाई और उसमें import-export का लाइसेंस ले लिया। तो नाम का बहुत बड़ा प्रभाव होता है कि आप काम क्या करने जा रहे हैं, है ना। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, अपनी कंपनी का नाम ऐसा रखना है जिसके अंदर आज कुछ वर्ड आ जाएं, जैसे ओवरसीज, एग्जिम या इंटरनेशनल। ये कुछ ऐसे वर्ड हैं जो आपके बिजनेस को ग्लोबल दर्शाती हैं। उसके बाद जो आपको काम करना है, आपको लेना है get IEC code, import export code. Friends, import export करने के लिए आईईसी कोड एक बेसिक स्टेप है। मतलब आपके पास import-export का लाइसेंस होना चाहिए। आप डीजीएफटी के साइट पर जाकर भी import-export कोड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके नॉर्मल डॉक्यूमेंटेशन जमा करके आप import-export कोड ले सकते हैं, या किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट या किसी कंसल्टेंट की सहायता से भी आप ये काम कर सकते हैं, और इसकी एक नॉमिनल फीस चार्टर्ड अकाउंटेंट या वो कंसल्टेंट चार्ज करता है। उसके बाद open bank account in EXIM bank, एक ऐसे बैंक में अकाउंट खोले जहां पर import-export से संबंधित ट्रांजैक्शन डायरेक्ट होती हो। जैसे अगर मैं बात करूं एचडीएफसी बैंक, तो एचडीएफसी बैंक की हर ब्रांच में import-export से संबंधित ट्रांजैक्शन डायरेक्ट नहीं होती। आपको ये देखना होगा कि वो ब्रांच आपकी एग्जिम की ब्रांच है या नहीं। अगर एग्जिम की ब्रांच है तो आपका पैसा आने और जाने में समय नहीं लगेगा, है ना। तो आपको एक ऐसे बैंक में अकाउंट खोलना है जो एग्जिम ट्रेड करता हो। उसके बाद get a membership of EPCI. अब ये ईपीसीआई क्या है? <clears throat> आपने import-export licence तो ले लिया, लेकिन कोई ना कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होगी जो आपको सपोर्ट करेगी। भारत सरकार ने import-export business को सरल बनाने के लिए ना बहुत सारी काउंसिल्स बनाई हुई हैं। इसको बोलते हैं Export Export promotion council of India. अब हर इंडस्ट्री की अलग अलग Export प्रमोशन काउंसिल बनी है, जैसे steel export promotion council of India, textile export promotion council of India, FMCG export promotion council of India. आपकी जो भी इंडस्ट्री है उस इंडस्ट्री की एक Export प्रमोशनल काउंसिल बनी हुई है, आप उस काउंसिल की मेंबरशिप लें। उसका फायदा क्या होगा कि आप इंटरनेशनल ट्रेड में एक तरह से रजिस्टर्ड होने के बाद भी आपका डेटा वहां पर होगा और आपको बहुत बड़ी डायरेक्टरी भी मिल सकती है जिससे आप लोगों से बातचीत करते हैं। Export प्रमोशनल काउंसिल इंडिया की कोई स्कीम आएगी उसकी जानकारी आपको मिलेगी। तो बहुत सारे फायदे होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप लेने पर, वो फायदे आपको import-export में होने वाले हैं। Make a business website with export and import detail. बहुत सारे लोगों की जो बिजनेस की वेबसाइट होती है ना, बिल्कुल सिंपल बनी होती है डोमेस्टिक ट्रेड के लिए। फ्रेंड्स, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप डोमेस्टिक ट्रेड करते हैं, इंटरनेशनल ट्रेड करते हैं, आपको तो जरूरत है बायर ढूंढने की। तो इंटरनेशनल ट्रेड से संबंध जब आप काम करेंगे तो आपकी वेबसाइट भी ये दर्शाए कि ये कंपनी export import business में है। तो आपकी कंपनी के बारे में, आपके विजन के बारे में, आप कहाँ का import-export करना चाहते हैं, कहाँ का करते हैं, आपके प्रोडक्ट की डिमांड किस किस कंट्री में है, या import-export से रिलेटेड कोई रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप वहाँ पर दें, तो उससे ये पता लगता है कि ये वेबसाइट जो है या ये जो कंपनी है वो import-export से रिलेटेड काम करती है। आपकी वेबसाइट पे उससे संबंधित जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद open free account in business webs. Business की बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आप फ्री अकाउंट खोल सकते हैं import-export से रिलेटेड। आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको बायर चाहिए या आपको सप्लायर चाहिए, आपको वेंडर चाहिए, आपको ऐसे मैनेजमेंट के लोग चाहिए जो उससे संबंधित काम कर सकें। तो आपको क्या करना है, बिजनेस वेबसाइट्स हैं जैसे export promotion council of India की तो मेंबरशिप हो ही गई एक बात। आप बिजनेस वेब में कहाँ कहाँ कर सकते हैं, जैसे importer exporter, exporters India dot com, Alibaba dot com, India mart dot com. India mart dot com पे भी एक डिवीजन है जहां पर वो import-export से रिलेटेड लीड जनरेट करते हैं और आपकी इंडस्ट्री से आई हुई लीड आपके साथ शेयर करते हैं। तो आप वहां पर जब फ्री रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप ऐसे वेब्स पर पहुंच जाते हैं जो इंटरनेशनल ट्रेड में बायर और सप्लायर को मिलाने का काम करता है। उसके बाद फाइंड इंटरनेशनल बायर्स। अब आप क्या करें, आपने सबसे पहले सब कुछ डिजाइन कर लिया, कंपनी है, लाइसेंस है, export promotion council of India की मेंबरशिप है, है ना, ये सारा काम आपने कर लिया। तो आईसीडी एक डिपार्टमेंट होता है, इनलैंड कंटेनर डिपो। कई जगह क्या होता है कि जहां पर समुद्र का पोर्ट डायरेक्ट नहीं होता, वहां पर क्या होता है, ड्राई एरिया होता है। जैसे दिल्ली के आसपास कोई समुद्री एरिया नहीं है तो यहाँ पर आईसीडी तुगलकाबाद है। ऐसे बहुत सारे स्टेट्स हैं जिनके पास में आईसीडी बना होता है, इनलैंड कंटेनर डिपो बना होता है। आपका मेटल आईसीडी जाएगा, आईसीडी से वो पोर्ट तक जाएगा और पोर्ट से वो Export हो जाएगा। फाइन। तो आपको क्या करना है, बायर ढूंढना शुरू करना है। आप जिस कंट्री में बायर ढूंढना चाहते हैं उस कंट्री की जो वेबसाइट्स है वहां सर्च कीजिए, गूगल पर सर्च कीजिए, या उस कंट्री की अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसकी मेंबरशिप लीजिए। तो मेंबरशिप लेंगे तो आपको डेटा शेयर करेंगे, उस डेटा से लगातार बात करें। अपने बायर्स के साथ बात कैसे करेंगे, बायर्स के साथ बात करने के लिए ना, जैसे डोमेस्टिक ट्रेड में क्या होता है, आप फोन पर बात करते हैं, आप मेल के थ्रू बात करते हैं या वन टू वन बात करते हैं। ठीक ऐसे ही इंटरनेशनल ट्रेड में भी होता है। आप सबसे पहले मेल के थ्रू बातचीत करेंगे, अपना कैटलॉग भेजेंगे, अपना पीडीएफ भेजेंगे, प्रोडक्ट की इमेजेस भेजेंगे, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भेजेंगे, कंपनी की प्रोफाइल भेजेंगे। अगर आपकी कोई पर्टिकुलर प्राइस लिस्ट है तो प्राइस लिस्ट भेजेंगे, या आप सैंपल देकर भी अपने बायर से कॉन्टैक्ट बना सकते हैं, और या आप पीडीएफ भेजें या डेमोस्ट्रेशन के लिए उनको कोई डेमोस्ट्रेशन वीडियो दिखाएं या प्रोडक्ट का डेमो के लिए प्रोडक्ट सैंपल के लिए भेजें और वो डेमो वहां पर देख ले। तो वो तरीके हैं जिससे आप अपने सैंपल, अपने प्रोडक्ट, अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन अपने कंज्यूमर तक पहुंचा सकें। ये सारा करना है। और उसके बाद में आपको पूछना है रिक्वायरमेंट क्या है, है ना। अब मान लीजिए आपके पास 200 प्रोडक्ट है, आप 200 प्रोडक्ट की लिस्ट किसी बायर को भेज देते हैं और बायर कहता है इनमें से मुझे 5 प्रोडक्ट की जरूरत है, तो उस प्रोडक्ट से संबंधित सैंपल आपने भेज दिए, रेट आपने बता दिए, बार्गेनिंग वगैरह करके रेट सेट हो गए। अब आपको जरूरत क्या है, उस व्यक्ति से रिक्वायरमेंट पूछकर उनका ऑर्डर पीओ, परचेज ऑर्डर लेने के लिए। परचेज ऑर्डर वो आपको भेजेंगे, जैसे ही परचेज ऑर्डर भेजेंगे तो तुरंत आप उनसे एडवांस मांगे। दोस्तों ध्यान रखिए, डोमेस्टिक ट्रेड हो या इंटरनेशनल ट्रेड हो, जो भी लोग एडवांस पेमेंट पर काम करते हैं ना, उनके व्यापार में डूबने की संभावनाएं बहुत कम होती हैं। तो आस्क फॉर द एडवांस, क्या 50% आप अभी दें और 50% जब मैं आपका सारा डॉक्यूमेंटेशन करके प्रोसेस करके मेटल डिस्पैच करूंगा तब आप मुझे दें। तो एडवांस पेमेंट अगर आप मांगते हैं तो आप आसानी से उस बायर से एक विश्वसनीयता कायम कर सकते हैं कि आपका पैसा डूबेगा नहीं। अब आपको लगेगा हर आदमी आपको एडवांस नहीं देगा, तो आप भी तो हर आदमी को उधार नहीं देते ना। बहुत सारी जगह पर आप उधार लेते हैं या उधार देते हैं, तो केवल तभी संभव है ना जब विश्वसनीयता बन जाती है। तो इंटरनेशनल ट्रेड में भी एडवांस मिलता है और इससे संबंधित बहुत सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी इस चैनल पर दिए हुए हैं कि भाई एडवांस कैसे लें अपने बायर से, दुबई में Export करना है तो कैसे करें, चाइना से import करना है तो कैसे करें। उसके बाद start import and export dealing, जब आपको एडवांस मिल जाएगा मेटल प्रोड्यूस करें, प्रोड्यूस करने के बाद प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन एंड बिलिंग करें। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारा सिस्टम बनाया है। सीएचए होता है कस्टम हाउस एजेंट। जब आपका मेटल बनके तैयार हो तो कस्टम हाउस एजेंट को कांटेक्ट करें। कस्टम हाउस एजेंट आपका सारे मेटल का documentation and process system complete करा देगा। उसके बाद आपका मेटल आपकी फैक्ट्री से, आपके गोडाउन से, आपके शोरूम से, आपकी शॉप से निकलकर आईसीडी पहुंचेगा और आईसीडी से वो Export हो जाएगा। और एक बार अगर आपने Export किया तो आप पूरे जीवन आसानी से Export को फोकस करेंगे, क्योंकि Export ही एक सिस्टमेटिक प्रोसेस बेस्ड बिजनेस है जहां पर आप आसानी से इंटरनेशनल बायर तक पहुंच सकते हैं। और इंटरनेशनल बायर तक कैसे पहुंचना है उससे संबंधित बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मैंने इस चैनल पर दिए हुए हैं। फाइन। इसके अलावा import-export से संबंधित, मतलब आप एक entrepreneur हैं और आप एक्सपोर्टर बनना चाहते हैं, आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, या इससे रिलेटेड अगर आप कंसल्टिंग लेना चाहते हैं तो आप मेरी टीम को कंटैक्ट कर सकते हैं। हम आपको गाइड करेंगे क्या काम करना है, कैसे करना है, क्या स्टेप्स होंगे, क्या प्रॉब्लम्स होगी, क्या प्रॉब्लम का सोल्यूशन होगा, और कहीं भी जरूरत पड़ी तो हम हैंड होल्डिंग सपोर्ट के साथ आपको प्रॉपर गाइड भी करते हैं, मतलब आपके एग्जीक्यूशन में भी हेल्प करते हैं। उससे रिलेटेड हमारे पास पूरे कंसल्टेंट एंड पूरी टीम है जो आपको ये हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहती है। फ्रेंड्स, कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, क्योंकि स्पेशली मैं बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूं और अपने प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के आधार पर बनाता हूं जो मैंने अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट किया है, वही बातें मैं आपको एज इट इज बताता हूं। तो इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।